तो भाई आज से लगभग तीन महीना पहले, आज से लगभग तीन महीना पहले अपनी दमदार प्रेडिक्शन के दम पे आप सबको टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के अंदर भी खूब सारा पैसा जितवाया था, याद है या भूल गए? और अब एक और टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप आज से स्टार्ट होने जा रहा है, तो इस टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के अंदर अपनी पूरी चीज जान लगा दूंगा आप सबको बेहतर से बेहतर इंफॉर्मेशन देने के लिए, आप सबको बेहतर से बेहतर प्रेडिक्शन देने के लिए, ताकि आप सभी इस टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के अंदर भी अपने बेहतर से बेहतर टीम बना फैंटेसी के फील्ड में खूब सारा पैसा विन कर लो। क्योंकि आप जानते हो चाहे वर्ल्ड कप टी ट्वेंटी हो, पचास हो, कोई भी आईसीसी ट्रॉफी हो, हम हर आईसीसी ट्रॉफी में अच्छा परफॉर्म करते ही करते हैं। बस आप लोग अपना प्यार और सपोर्ट भी मेरे साथ बनाए रखना। और मैं आपको बता के चलूं कि इस साल टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में जिन भी मैचेस में इन्वेस्टमेंट करूंगा अपना सारा फैंटेसी रिपोर्ट कार्ड आपको शेयर करूंगा, यानी आपको बताऊंगा भाई कौन से मैच में कितनी इन्वेस्टमेंट की, उस मैच में कितना पैसा विन किया, उस मैच में मेरे को कितना लॉस हुआ, ठीक है। और वैसे भी लगातार पिछले सैंतीस दिन से अपना फैंटेसी रिपोर्ट कार्ड मैं आपको शेयर कर ही रहा हूं, बाकी आप लोग मेरी पुरानी वीडियोस में जाके भी देख सकते हो। अब मेरी बात ध्यान से सुनो भाई, ये है महिला टी ट्वेंटी विश्व कप दो हज़ार चौबीस। महिला टी ट्वेंटी विश्व कप दो हज़ार चौबीस को होस्ट कर रही है बांग्लादेश। अब आप कहोगे अगर होस्ट कंट्री भाई बांग्लादेश है तो मैच शारजाह में क्यों है? तो भाई आपको बता दूं इस वक्त बांग्लादेश के अंदर वॉयलेंस काफी ज्यादा है। आईसीसी ने खिलाड़ियों की सिक्योरिटी को देखते हुए बांग्लादेश को यह बोला होस्ट कंट्री आप ही रहोगे, लेकिन आप इस टूर्नामेंट को ऑर्गेनाइज कराओ यूएई के अंदर। तो ये रीजन है होस्ट कंट्री बांग्लादेश अपना पहला मैच वर्ल्ड कप दो हज़ार चौबीस में खेल रही है स्कॉटलैंड से शारजाह में, और ये मैच आपका भारतीय समय अनुसार दोपहर साढ़े तीन बजे स्टार्ट होगा। इस मैच में इन्वेस्टमेंट करिए तो अलार्म सेट करना तीन बजे का। बाकी अगर आप लोग इसी मैच में फैंटेसी के फील्ड में अच्छा परफॉर्म करना चाहते हैं तो एक बात ध्यान रखें, वीडियो खास आपके लिए बनी है, शांति से बैठ के वीडियो पूरा देखना है, स्किप मत करना, उड़ा के मत देखना, क्योंकि आप सब मेरी इस बात से एग्री करोगे कि भाई महिलाओं के जब भी टी ट्वेंटी मैच होंगे वहां पे जो मार्जिन ऑफ एरर है काफी कम होता है, इसलिए आपको बड़ी समझदारी के साथ अपनी फैंटेसी टीम में सही खिलाड़ियों को चूज करना होता है। तो अगर आप लोग टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के पहले ही मैच में सही खिलाड़ियों को अपनी फैंटेसी टीम में सेट करना चाहते हो तो ये वीडियो आपके लिए बड़ी खास है, क्योंकि इस वीडियो के अंदर आपको बताऊंगा कौन से खिलाड़ी इस मैच में कितना अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं बल्ले के साथ, कौन से खिलाड़ी इस मैच में गेंद के साथ कितना अच्छा परफॉर्म कर सकती है। जब आपके पास हर एक खिलाड़ी की इंफॉर्मेशन होगी तो आप लोग अपनी फैंटेसी टीम में सही खिलाड़ियों को चूज करके इस मैच में बेहतर से बेहतर टीम बनाओगे और बेहतरीन टीम आपने तैयार कर दी तो फैंटेसी के फील्ड में सिंपल सी बात अच्छा परफॉर्म करने वाले हो, ठीक है। तो ध्यान से बैठ के वीडियो देखना। और मैंने आपको बता दिया इस साल टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के सारे मैचेस के रिपोर्ट कार्ड आपको शेयर करूंगा, आपको बताऊंगा अपनी इन्वेस्टमेंट के बारे में, अपने प्रॉफिट और लॉस के बारे में। बाकी भाई एक बात आपको कहना चाहूंगा, अगर आपने मेरे telegram channel को ज्वाइन नहीं किया ना, सारे काम छोड़ो, सबसे पहले जाके मेरे telegram channel को ज्वाइन कर लो। मेरे telegram channel का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, क्योंकि टॉस के बाद इस मैच को लेकर आगे चल के फर्दर कोई भी अपडेट मेरे पास होंगी वो सारी अपने telegram channel में शेयर करूंगा, यानी डिट्टो वो सेम टीम telegram channel में टॉस बाद मैं आपको शेयर कर दूंगा जो टीम के साथ मैं इस मैच में खेलने वाला हूं। तो अगर आपने ज्वाइन नहीं किया आप ज्वाइन कर सकते हो, आपका एक सेकंड नहीं लगेगा। वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक होगा, जाके telegram channel को ज्वाइन कर लो और वापस आके फिर वीडियो पूरा देख लेना। अब हम सबसे पहले बात करेंगे वेन्यू के बारे में।
हमें यह तो पता होना चाहिए ना भाई, ये दोनों ही टीमें जब इस मैच को खेलने इस वेन्यू पे एक दूसरे के आमने सामने होगी तो पिच कैसे बिहेव करेगा। जैसा कि मैंने आपको बताया मैच भाई शारजा में, तो इस वेन्यू पे महिलाओं के अब तक 10 टी ट्वेंटी मैच है और उन 10 टी ट्वेंटी मैच में देखा गया है कि लेग स्पिन गेंदबाज ने सबसे बेहतरीन गेंदबाजी की है, उसके बाद मीडियम गेंदबाज यानी मीडियम पेस गेंदबाज, फिर ऑर्थोडॉक्स और ऑफ ब्रेक गेंदबाज। ऑर्थोडॉक्स ऑफ ब्रेक गेंदबाजों में बस 19-20 का फर्क है, लेकिन सबसे बेहतरीन गेंदबाज से खेले गए इस वेन्यू के पिछले 10 टी ट्वेंटी मैच के अंदर किसने की है, लेग स्पिन गेंदबाजों ने। तो मेरे हिसाब से आपको लेग स्पिन गेंदबाजों पर इस मैच में ज्यादा फोकस करना चाहिए। अब स्कॉटलैंड की टीम में लेग स्पिन कौन है, बांग्लादेश की टीम में लेग स्पिन कौन है, उनके ऊपर इस वीडियो में हम बात करेंगे। बाकी अगर पिच रिपोर्ट की बात की जाए तो आपने हमेशा देखा होगा कि जब भी शारजाह में मैच है तो यहाँ की जो पिचेस हैं वो ड्राई होती हैं, स्लो होती हैं, बाउंस स्लो होता है। अब ड्राई विकेट है, स्लो है, लो बाउंस है, तो इसके चलते क्या है, बल्लेबाजों के लिए रन स्कोर करना स्पिन गेंदबाजों के सामने इस वेन्यू पे इतना आसान नहीं होता। और आपको पता होगा स्पिन गेंदबाजों के सामने बल्लेबाजी करना जब आसान नहीं है तो स्पिन गेंदबाज को बहुत सारे विकेट इस वेन्यू पे कैसे मिलते हैं, लेग बिफोर विकेट। ठीक है, अभी रिसेंटली इस वेन्यू के ऊपर आपने देखा होगा अफगानिस्तान साउथ अफ्रीका के बीच वनडे श्रृंखला हुई थी और उसी वनडे श्रृंखला में आप देख सकते हैं जो मैच वो कितने लो स्कोरिंग थे और स्पिन गेंदबाज ने तेज गेंदबाज के कंपेरिजन में उस ओडीआई श्रृंखला में कितनी बेहतरीन गेंदबाजी करवाई थी। तो मैं मान के चल रहा हूं एक बार फिर शारजाह के अंदर ड्राई विकेट देखने को मिलेगा, पिच स्लो होंगी, बाउंस लो होगा, जिसके चलते स्पिन गेंदबाजों के सामने रन स्कोर करना मेरे को लगता है मुश्किल काम हो सकता है इस t20 world cup में इस वेन्यू पे। अब हम लोग देखेंगे स्कोरिंग पैटर्न को। तो अभी आपने पिच के बारे में जाना, तो पिच कैसी थी, ड्राई थी, स्लो थी, बाउंस लो था, स्पिन गेंदबाजों के सामने रन करना इसको इतना आसान था नहीं। तो यही रीजन है कि इस वेन्यू पे खेले गए 10 इंटरनेशनल टी ट्वेंटी मैच में स्कोरिंग पैटर्न को देखते हैं तो 8 मैच ऐसे हुए जब टीम ने बल्लेबाजी करके 150 से कम स्कोर किया। सिर्फ 2 मैच ऐसे हुए जब टीम ने 150-70 के बीच में यह स्कोर किया। तो मैं ये मान के चल रहा हूं टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 का जो पहला मैच है काफी हाई चांस है 150 के नीचे आपको स्कोर देखने को मिलेगा। तो आप एक हाई स्कोरिंग मैच की एक्सपेक्टेशन बिल्कुल ना रखें। इसके अलावा अगर हम बांग्लादेश स्कॉटलैंड की बात करें तो इन दोनों टीमों के बीच टी ट्वेंटी टूर्नामेंट टी ट्वेंटी की बात करें तो टी ट्वेंटी में अब तक 4 बार आमना सामना हुआ और आपको जान के हैरानी होगी चारों ही मौकों पे बांग्लादेश की टीम ने स्कॉटलैंड को हराया और चारों ही मैचेस में बांग्लादेश की टीम ने बड़े आराम से विन किया। जो पिछला मैच था वो 19 सितंबर 2022 को था, बांग्लादेश की टीम ने 6 विकेट से विन किया, 42 बॉल बची थी। 23 जनवरी 2022 को इन दोनों ही टीमों के बीच जब मैच था तो बांग्लादेश की टीम ने 9 विकेट से मैच विन किया, 28 बॉल बची थी। उससे पहले 3 सितंबर 2019 को इन दोनों ही टीमों के बीच एक और मैच हुआ, तब बांग्लादेश की टीम ने 13 रन से डकवर्थ लुईस नियम के तहत मैच विन किया था। 12 जुलाई 2018 को जो इन दोनों टीमों के बीच मैच हुआ उस मैच में बांग्लादेश की टीम ने उनचास रन से विन किया था। यानी अभी तक अगर हेड टू हेड की बात की जाए बांग्लादेश स्कॉटलैंड की तो बांग्लादेश की टीम का पलड़ा भारी है। और अब तक मैंने जो इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में शेयर की है, इस इंफॉर्मेशन का इस्तेमाल करके आप SportsBaazi पे खूब सारा पैसा विन कर सकते हैं। कैसे? जैसे आप लोग SportsBaazi ऐप को ओपन करेंगे इस मैच में तो आपके सामने क्लिक होगी प्रिडिक्टर। प्रिडिक्टर पे जैसे ही जाएंगे वहां पे क्वेश्चन चल रहा होगा कि आपको लगता है कि बांग्लादेश की टीम स्कॉटलैंड के खिलाफ टी ट्वेंटी मैच जीतेगी। भाई इस बात के चांस काफी हाई है, अस्सी अड़सठ परसेंट चांस है कि भाई जो बांग्लादेश की टीम है मैच विन करेगी।
आप यहाँ पे जाके ओपिनियन अपना दे सकते हैं यस पे अगर आपको लग रहा है बांग्लादेश विन करेगा। फिर आपने यहाँ पे जाके अपने कॉन्टेस्ट को सिलेक्ट करना है, आपने साथ में ये भी देखना है कि कितने कॉन्टेस्ट अवेलेबल है। आप सेलेक्ट करोगे आपका कॉन्टेस्ट मैच हो जाएगा। सिंपली आपने स्वाइप करना है, आपकी इन्वेस्टमेंट हो जाएगी। जैसे ही इस मैच को विन करती है बांग्लादेश की टीम तो आप लोग पैसा विन करोगे और पैसे को डायरेक्टली आप, आप जो है विड्रॉल भी कर सकते हैं। एक और अच्छी बात है कि SportsBaazi ऐप को आपने download नहीं किया, download तो आप करेंगे, वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिलेगा। साथ में इस ऐप के ऊपर ना तो आपको टीडीएस पे करना है ना जीएसटी पे करना है, क्योंकि SportsBaazi का कहना है कि हम लोग अपने प्रॉफिट के अंदर से अपने यूजर्स का अपने यूजर्स का हम लोग अपना जीएसटी और टीडीएस पे करेंगे। तो download नहीं किया, download करना, लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो अब हम देखते हैं बांग्लादेश की टीम की प्लेइंग इलेवन। तो ये मेरे को लग रहा है ओपन कर सकते हैं इस मैच में डी अख्तर, जिनका साथ देंगे खातून, राइट हैंड बल्लेबाज लेफ्ट हैंड है। नंबर तीन पे टीम की कप्तान निगार सुल्ताना है। एक बात ध्यान रखना, बांग्लादेश की टीम चाहे तो मोस्तारी को नंबर तीन पे खिला के निगार सुल्ताना को चार पे खिला सकती है, क्योंकि प्रैक्टिस मैच में देखा गया निगार सुल्ताना नंबर चार पे खेली थी। फिर मेरे को लगता है खातून खेलेगी, आर मोनी आपको नजर आ सकती है, रुबैया खान जो कि लेग स्पिन गेंदबाज है और वीडियो के अंदर आपने थोड़ी देर पहले देखा था लेग स्पिन गेंदबाज ये वेन्यू पे अच्छी गेंदबाजी करते हैं। तो सबसे पहला जो बेहतरीन लेग स्पिन गेंदबाज बांग्लादेश के वो रुबैया खान है, दूसरी लेग स्पिन गेंदबाज खातून है। लेकिन ये टीम के कप्तान पर डिपेंड करता है कि वो कितने स्पिन गेंदबाज को इस मैच में यूज करती है। इसके अलावा अख्तर आपको नजर आएंगी, खातून ऑफ ब्रेक गेंदबाज है, फिर ये अख्तर ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज है, आलम आपका राइट आर्म मीडियम गेंदबाज है। ठीक है, अब हम देखते हैं बांग्लादेश की टीम के जो बल्लेबाज हैं, जो टॉप छह बल्लेबाज हैं, वो कौन से टाइप के गेंदबाजों के सामने कैसा परफॉर्म करते हैं। तो यहां से पता चल रहा है कि इनकी टीम के जो बल्लेबाज हैं वो एक तो लेग स्पिन गेंदबाज हो गया, एक हो गई राइट आर्म तेज गेंदबाज, इनके सामने स्ट्रगल करते हैं। अब वीडियो में आगे चल के देखते हैं स्कॉटलैंड की टीम में लेग स्पिन गेंदबाज कौन है। लेग स्पिन गेंदबाज मकसूद है। तो मेरे हिसाब से ये मैच में आपको स्कॉटलैंड टीम की स्पिन गेंदबाज मकसूद को फैंटेसी टीम से बाहर नहीं करना चाहिए। परफॉर्म करेगी नहीं करेगी वो बात की बात है, लेकिन इस मैच में मकसूद की परफॉर्मेंस करने के चांस ज्यादा लग रहे हैं। विकेट मिले ना मिले, लेकिन ये बात की काफी ज्यादा संभावना है कि इस मैच में मकसूद निश्चित तौर पर इकोनॉमिकल गेंदबाजी करवाएगी। स्कॉटलैंड टीम की इलेवन की बात करते हैं। होर्ले ओपन करेंगी मैकोल के साथ मिलके, मैकोल के साथ मिलके ओपन कर सकते हैं। हालांकि एक बात मैं बता दूं, अभी रिसेंटली स्कॉटलैंड की टीम ने प्रैक्टिस मैचेस खेले थे, वहां पे सारा ब्राइस ने ओपन किया था, मैकोल नीचे खेली थी। ठीक है, नंबर तीन पे खेल सकते हैं आपके कैथरीन ब्राइस, और स्कॉटलैंड टीम के जो, जो सबसे बड़ी खिलाड़ी है, सबसे बड़ी खिलाड़ी कैथरीन ब्राइस और उसके बाद है सारा ब्राइस, और फिर आप होर्ले को कंसिडर कर सकते हैं। आगे चले, लिस्टर है, जैक ब्राउन है, चटर्जी है, फ्रेसर है, सेल्टर है, इसके अलावा रेने है, मकसूद है। ठीक है, अब स्कॉटलैंड की टीम चाहे तो शारजा में मैच है, एक एक्स्ट्रा स्पिन गेंदबाज को खिला सकती है। एक्स्ट्रा स्पिन गेंदबाज का विकल्प इनके पास बेल का है। अगर बेल इस मैच में खेलती तो मेरे हिसाब से बेल को आपने फैंटेसी टीम में लेना चाहिए, क्योंकि बेहतरीन गेंदबाजी ये वेन्यू पे करवा सकती है। अगर आप दोनों टीम को ध्यान से देखते हैं, चाहे आप स्कॉटलैंड की बात कर लें चाहे आप बांग्लादेश की बात कर लें, दोनों टीम में बहुत सारे राइट हैंड बल्लेबाज हैं। तो इस मैच में एक तो लेग स्पिन गेंदबाज हो गया, दूसरा ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज तो आपने ध्यान रखना है, क्योंकि ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाजी भी ये मैच में अच्छी गेंदबाजी करवा सकते हैं। बाकी स्कॉटलैंड टीम के जो बल्लेबाज रही है वो लेफ्ट आर्म तेज गेंदबाजों के सामने इतना कंफर्टेबल नहीं है, लेकिन अच्छी बात यह है कि बांग्लादेश के पास इस वक्त एक लेफ्ट आर्म तेज गेंदबाज नहीं है। अब हम देखते हैं बारी बारी से हर एक खिलाड़ी को। सबसे पहले आप दिलारा अख्तर की बात करेंगे, प्रैक्टिस मैच खेले 10 और 9, ठीक है, खास परफॉर्मेंस प्रैक्टिस मैच में है नहीं। साल 2024 में खेले 12 मैच में 179 स्कोर किया, 14.91 की बल्लेबाजी हो सकता है। तो मेरे हिसाब से स्टैट्स के स्टैट्स के बेस पे देखा जाए तो इससे परफॉर्मेंस की एक्सपेक्टेशन रखना कम है। वैसे भी विकेटकीपर बल्लेबाज में यह है, और विकेटकीपर बल्लेबाज की बात करें तो लोग इससे ज्यादा अपनी फैंटेसी टीम में आप ये समझ लो निगाह सुल्ताना को लेंगे, तो उस खिलाड़ी को इस मैच में फैंटेसी टीम में कब लोग लेके आएंगे और आपको लेना भी नहीं चाहिए इस स्टैट्स को देखते हुए। फिर आप बात करोगे मुर्शिदा खातून की, ठीक है, तो खातून ने एक मैच प्रैक्टिस खेला, 5 रन मारे थे। अगर आप परफॉर्मेंस की बात करोगे साल 2024 में 10 मैच में 232 23 की औसत है। स्कॉटलैंड के सामने परफॉर्मेंस अच्छी है, 3 मैच में इक्यानवे पैंतालीस की है। अगर बांग्लादेश की टीम चेस करती है तो मेरे हिसाब से आप इस बल्लेबाज को फैंटेसी टीम में सपोर्ट कर सकते हो। एक बात ध्यान रखना कि आप कहोगे यार इसकी तो बल्लेबाजी परफॉर्मेंस अच्छी रही, तेईस पॉइंट दो जीरो का बल्लेबाजी औसत है। तो मैं आपको बता दूं किसने स्कॉटलैंड मले, माफ करना मलेशिया और थाईलैंड की टीम के बीच के साथ मैचेस खेले थे, एक मैच में 50, एक में 80 मारा था, ठीक है। तो इस तरह से जो 232 रन है इसमें मेजोरिटी ऑफ रन तो इसने दो टीम के सामने स्कोर कर दिया था, यानी वो दोनों टीम काफी कमजोर थी। बांग्लादेश की टीम की बल्लेबाजी जो है वो भले ही कमजोर लेकिन गेंदबाजी तो अच्छी है। तो फिलहाल जो पिच मेरे को बॉलिंग पैराडाइज लग रही है, इसके चलते मैं इसको फैंटेसी टीम में स्मॉल लीग में नहीं ले रहा। निगाह सुल्ताना की बात करें, टीम की कप्तान है और आप जानते हैं कप्तान किस भी खिलाड़ी को टीम तभी बनाएगी या तो टीम का सबसे अच्छा खिलाड़ी हो, सबसे अनुभवी खिलाड़ी हो। तो मेरे हिसाब से आंख बंद करके आप निगाह सुल्ताना को टीम में ले सकते हैं, जो दो प्रैक्टिस मैच हुए, एक में तीस नोट आउट था, एक में अट्ठारह था। साल 2024 में 12 मैच में 331 रन, इकतालीस पॉइंट तीन सात की बल्लेबाजी हो सकता है। स्कॉटलैंड के सामने भी अच्छी खेली है, 4 मैच में सौ सौ की बल्लेबाजी हो सकता है। स्कॉटलैंड के साथ खेले पिछले 3 मैच में, एक में 34, दो में 35 नोट आउट, इकतीस नोट आउट, तो इसका बल्ला हमेशा चला है स्कॉटलैंड के सामने। अच्छे कीपर बल्लेबाज आप टीम में ले सकते हो। मोस्तारी की बात करें तो इसकी परफॉर्मेंस खास नहीं है, 6 मैच में अट्ठावन, नौ पॉइंट छह छह की बल्लेबाजी औसत है। स्कॉटलैंड से खेले 2 मैच में एक बार बल्लेबाजी मिली, उस मैच में 8 रन मार दिए थे। फिलहाल मैं आपको ये कहूंगा कि जब भी महिलाओं की टी ट्वेंटी मैच हो, आपको अपनी फैंटेसी टीम में दो चीज देखनी है। क्या किसी भी बल्लेबाज के बल्लेबाज से औसत 25 के आसपास है, क्या वो बल्लेबाज आपको लग रही है कि 25 फैंटेसी पॉइंट दे सकती है? अगर नहीं दे सकती उसे फैंटेसी टीम से दूर रखें और ऐसे खिलाड़ियों को फैंटेसी टीम में आपने प्रेफरेंस देनी है जो आपको लगता है इस मैच में कम से कम 25 फैंटेसी पॉइंट दे सकती है। और 25 फैंटेसी पॉइंट कैसे मिल सकते हैं? बड़ी आराम से कि कोई भी खिलाड़ी गेंदबाजी करने है उसे विकेट मिल जाए। तो मेरे हिसाब से आपको अपनी फैंटेसी टीम में गेंदबाज पे ज्यादा फोकस करना है कंपेयर से बल्लेबाजों के। खातून की बात करें, गेंदबाज में फिर भी फैंटेसी पॉइंट दिलाए, बल्लेबाज में एक्सपेक्टेशन ना रखें। एक प्रैक्टिस में 2 रन, छह मैच में चौवन साल 2024 में तीन बल्लेबाजों को आउट किया है। दो मैच में स्कॉटलैंड के सामने सत्तर और एक बल्लेबाज को आउट किया है। तो इस खिलाड़ी को फैंटेसी टीम में कम लोग ले रहे हैं, आप चाहे तो मेगा लीग की टीम में डिफरेंशियल प्लेयर के तौर पर ले सकते हैं। रितु मोनी की बात करें तो पिछले नौ मैच में तिरानवे रन, तेरह, तेरह पॉइंट दो आठ की बल्लेबाजी औसत है। नौ मैच में चार बल्लेबाजों को आउट किया है। स्कॉटलैंड से तीन मैच में चार रन मारे और दो बल्लेबाजों को आउट किया। प्रैक्टिस मैच में एक बार चौदह और एक बार जीरो पे आउट हुई। साथ में आपको ध्यान रखना है इसकी परफॉर्मेंस कैसी रही है, क्योंकि अगर आप इसकी परफॉर्मेंस को देखते हैं तो ये आपको एक आइडिया लग पाएगा क्या ये वो खिलाड़ी है जिसका फैंटेसी टीम में कप्तान वाइस कप्तान बना सकते हैं। फिलहाल मेरे को नहीं लगता कि इस मैच में इसको कप्तान वाइस कप्तान करना चाहिए। ये बात हुई आपकी बांग्लादेश की। गेंदबाजों के ऊपर बात करेंगे, पहले बल्लेबाज को क्लियर कर लेते हैं। फिर अगर होर्ले की बात की जाए तो भाई इस बंदे ने छह मैच में 104 रन मारे, 20.80 की औसत है और एक मैच बांग्लादेश से खेला चार रन। गेंदबाजी करवाती है पार्ट टाइम ऑफ की, लेकिन विकेट नहीं मिला। मैं आपको बता दूं एक ऐसे खिलाड़ी जो स्कॉटलैंड के अंदर वुमेन्स बिग बैश लीग खेल चुकी है, तो भाई पोटेंशियल तो इसके अंदर होगा अच्छा करने का, और रिसेंट के अंदर इसने स्कॉटलैंड के लिए अच्छा भी खेला। आप देखो स्कॉटलैंड के लिए प्रैक्टिस मैच में एक मैच में अड़तालीस, एक में जीरो पे आउट हुई, तो लेसी देसी टाइप की बल्लेबाज है। मेरे हिसाब से अगर आपको अपनी फैंटेसी टीम में किसी एक ही बल्लेबाज को टीम में लेना है तो सबसे पहले आप होर्ले को मौका दे सकते हैं और उसके बाद बारी बारी रोटेशन के तहत दूसरे बल्लेबाजों को भी ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। फिर अगर आप मैकोल की बात करेंगे, एक बारी बल्लेबाजी की एक रन मारा था, छह मैच में सतासी रन, चौदह पॉइंट पांच जीरो की औसत है, ठीक है। फिर अगर आप कैथरीन ब्राइस की बात करेंगे तो ये इस खिलाड़ी को लोग अपनी फैंटेसी टीम में कप्तान बना रहे हैं, तो आप ये जान लो इसको फैंटेसी टीम में लोग कप्तान क्यों कर रहे हैं। पांच मैच में एक सौ सतहत्तर रन, अठासी पॉइंट पांच जीरो की औसत, पांच मैच में नौ बल्लेबाजों को आउट किया। बांग्लादेश की टीम के सामने चार मैच में अड़तालीस बारह की औसत, चार बल्लेबाजों को आउट किया। तो ये स्टैट्स देखने के बाद कोई भी एक भी बंदा ऐसा नहीं होगा जो अपनी स्मॉल लीग की फैंटेसी टीम में कैथरीन ब्राइस को कप्तान ना करे, ठीक है। अब जो लोग मेगा लीग खेल रहे हैं, रिस्क लेने वाले को तो बोल ही क्या सकते हैं, वो तो रिस्क लेंगे ही लेंगे। अगर आप प्रैक्टिस मैच की बात करेंगे, एक में जीरो एक में अट्ठारह किया, लेकिन बल्लेबाजी गेंदबाजी दोनों में कॉन्ट्रीब्यूट कर सकते हैं आप टीम में लोग। और आपको मैं बताते चलूं कि इंडिया में होते हैं डब्ल्यू I P L, महिलाओं के I P L matches, तो ये उन मैचेस में गुजरात की टीम की ओर से खेल चुकी है। सारा ब्राइस उनकी सिस्टर है, प्रैक्टिस मैच में देखा था इसने ओपन किया था, छह मैच में छियालीस रन नौ की औसत, बांग्लादेश के सामने चार में सतहत्तर, उन्नीस पॉइंट दो पांच, ठीक है। कुछ लोग होंगे जो इस मैच में विकेट कीपर बल्लेबाज के तौर पे इसको बाहर रखेंगे, लेकिन आप चाहो तो दोनों कीपर बल्लेबाजों को ले सकते हैं, चाहे वो निगार सुल्ताना हो चाहे आपकी सारा ब्राइस हो, क्योंकि आप देखो प्रैक्टिस मैच में इसने ओपन करते हुए चौबीस और दूसरे मैच में साठ not out score किया था। अगर ये बल्लेबाज से करके आपको तीस पैंतीस रन स्कोर करके दे तो भैया ये आपकी ड्रीम टीम में हमेशा जगह बनाएगी। एलिसा लिस्टर की बात की जाए, छह मैच में 102 रन है, चौंतीस के बल्लेबाजी औसत है। बांग्लादेश से दो मैच में सात, आठ पॉइंट पांच जीरो है। प्रैक्टिस मैच खेला था उसमें इसने दो रन मारे थे। फिर लोरना जैक की बात करें तो भाई आठ मैच में इक्यासी रन, बीस पॉइंट दो पांच की औसत है। बांग्लादेश की टीम से चार मैच खेले, छब्बीस रन है, छह पॉइंट पांच जीरो की औसत है। प्रैक्टिस मैच में एक बार बल्लेबाजी मिली, उसी मैच में लोरना जैक ने चार रन मारे थे।
अब आप बॉलिंग देखो, स्कॉटलैंड टीम की कप्तान जो कैथरीन ब्राइस है कैसे अपने गेंदबाजों को इस्तेमाल करते हैं। सबसे पहले टीम की कप्तान खुद पावर प्ले में गेंदबाजी करती है, साथ में लेफ्ट आर्म तेज गेंदबाज सेल्टर का इस्तेमाल करती है, फिर चटर्जी। तो ये तीन ऐसे गेंदबाज हैं जिनको टीम अक्सर पावर प्ले में इस्तेमाल करती है। तीनों ही आपकी तेज गेंदबाज है। जैसे आपका पावर प्ले खत्म होगा, टीम अपने लेग स्पिन गेंदबाज मकसूद के पास जाएगी, टीम फ्रेशर के पास जाएगी, टीम यहां से रेन, रेनी से गेंदबाजी करवा सकती है। फिर अगर आप 17 से 20 की बात करेंगे तो ये बात याद रखना कि 17 से 20 में स्कॉटलैंड टीम के लिए सेल्टो चटर्जी ये दोनों ही खिलाड़ी गेंदबाजी करती हैं। 17 से 20 के अंदर कैथरीन ब्राइस ने गेंदबाजी काफी कम करवाई है। तो उम्मीद करता हूं आपको ये भी आइडिया लग गया कौन से गेंदबाज कौन से फेस में गेंदबाजी करवाती है। अगर आप बांग्लादेश की टीम की बात करते हैं, आलम की बात करेंगे, ये भाई गेंदबाजी इसका कंफर्म नहीं होता, करवाएगी नहीं करवाएगी। अगर पिच से स्पिन गेंदबाज को सपोर्ट है तो बांग्लादेश की टीम के पास गेंदबाज विकल्प काफी ज्यादा है, जिसके चलते इसके ओवर कट सकते हैं। अब इनकी टीम में एन अख्तर नाम की ऑर्थोडॉक्स गेंदबाज है। अब ये गेंदबाज विकेट टेकिंग गेंदबाज है, जैसा कि आपको आपके स्क्रीन से भी सिंपली पता चल रहा है कि टीम की कप्तान गेम के किसी भी फेस में इससे गेंदबाजी करवा सकती है। सिंपल सी बात है, कप्तान को विकेट चाहिए तो इसे वो पहले गेंदबाजी करवाएगी। इसके बाद स्पिन गेंदबाजी डिपार्टमेंट में टीम की दूसरी सबसे खास गेंदबाज है लेग स्पिन गेंदबाज खान। अगर आपने खान को फैंटेसी टीम में नहीं लिया तो मैं सलाह दूंगा आप जरूर लेना, क्योंकि इनकी टीम के कप्तान ने खुद ये बोला है कि स्पिन गेंदबाजी डिपार्टमेंट में सबसे पहले तो मेरे खास गेंदबाज नाहिदा अख्तर है और उसके बाद मैं खान जो कि लेग स्पिन गेंदबाज से गेंदबाजी करवाना पसंद करती हूँ। सुल्ताना खातून की बात करें, पावर प्ले में आपको ऑफ गेंदबाजी करते हुए नजर आ सकती है। बाकी एस अख्तर की बात करें पावर प्ले के बाद और रितु मोनी की बात करें पावर प्ले के बाद ये गेंदबाजी करते हुए नजर आएंगी। अब आप लोग अपनी स्क्रीन पे एक सिंगल पेज पे एक साथ तीन गेंदबाज का कंपैरिजन कर सकते हैं। आलम की बात करेंगे, पिछले 10 मैच में 3 विकेट है, स्कॉटलैंड के सामने एक भी विकेट आलम को नहीं मिला। फिर आप एन अख्तर को देखते हैं 10 मैच में 11 और आप देखिए स्कॉटलैंड से खेले 4 मैच में 7। तो इसका इसका कंपैरिजन करें तो सिंपल सी बात है, स्टैट्स के बेस पे एन अख्तर को फैंटेसी टीम में लेना बनता है। सुल्ताना खातून की बात करें तो पिछले 10 मैच में 7 है, स्कॉटलैंड की टीम से मैच नहीं खेला। तो इन तीनों गेंदबाज का कंपैरिजन करें तो रैंक 1 आप किसे दोगे, अख्तर को दोगे, रैंक 2 खातून को दोगे और रैंक 3 आलम को दोगे। तो यहां से आप बड़े आराम से डिसाइड कर सकते हो कि आपको अपनी फैंटेसी टीम में कौन से गेंदबाजों को लेना चाहिए। फिर हम बात करेंगे रबैया खान की, 10 मैच में 14, स्कॉटलैंड से पहला मैच, वेन्यू पे पहला मैच। फिर आप एस अख्तर की बात करेंगे, 10 मैच में सिर्फ एक बल्लेबाज, स्कॉटलैंड से पहला मैच, वेन्यू पे पहला मैच। मोनी की बात करें, 10 मैच में 4 विकेट, स्कॉटलैंड से 3 में 2, वेन्यू पे पहला। तो अगर आपको यहाँ पे रैंक देना हो तो आप पहला रैंक देंगे रबैया खान को, फिर दूसरा रैंक देंगे आप रितु मोनी को, तीसरा रैंक देंगे सोरना अख्तर को। तो ये चीजों का ध्यान रख के मैं आपको कहूंगा अपनी फैंटेसी टीम आपको तैयार करनी चाहिए। स्कॉटलैंड टीम के गेंदबाजों की बात करें, सबसे पहले आपका आ गया कैथरीन ब्राइस। कैथरीन ब्राइस ने 10 मैच में 10 बल्लेबाजों का आउट किया, बांग्लादेश से खेले पिछले 4 मैच में 4 बल्लेबाज आउट किए।
इसके बाद आप सेल्टर की बात करेंगे 10 मैच में 12 और बांग्लादेश की टीम से 2 मैच में 2। फिर नीचे चलेंगे चटर्जी के पास 10 मैच में 7 और 3 मैच में बांग्लादेश की टीम की 2 बल्लेबाजों को इसने आउट किया। तो रैंक देनी होगी सबसे पहले किसे देंगे, कैथरीन ब्राइस को, क्योंकि गेंदबाजी ठीक किया है प्लस में बल्लेबाजी में कंट्रीब्यूट कर सकती है। फिर सेल्टर आ जाएगा और तीसरे नंबर पे आप रैंक देंगे चटर्जी को, ठीक है। आगे चलते हैं तो आपके पास आएगा रेनी। अब देखो 10 मैच में 8 बल्लेबाज, बांग्लादेश से 2 मैच में 1। मकसूद की बात करें 10 मैच में 10 और बांग्लादेश की टीम से 4 मैच में 3। फ्रेशर की बात करें 10 मैच में 5 और बांग्लादेश से 3 मैच में 1। यहाँ पे आप रैंक देंगे तो रैंक कैसे देंगे, आप सबसे पहले मकसूद देंगे, दूसरे पे रेनी देंगे और तीसरे पे देंगे फ्रेशर। तो आप यहाँ पे अपनी फैंटेसी टीम में क्या चेंज कर सकते हैं, कुछ आपको हटके करना है तो बहुत सारे भाई चटर्जी को फैंटेसी टीम लेंगे, क्योंकि एक्सपेक्टेशन है कि चटर्जी गेंदबाजी में ना परफॉर्म कर पाई तो बल्ले के साथ कर देगी, ये चीज ठीक है। लेकिन अगर आपको प्योर गेंदबाजों का कंपेरिजन करता है तो चटर्जी के प्लेस पर अगर आप लोग चाहें तो अपनी फैंटेसी टीम में रेनी को ट्राई कर सकते हैं, अगर इस मैच में स्कॉटलैंड की टीम पहले गेंदबाजी करवाती है तो। तो उम्मीद करता हूं आपको बल्लेबाजों का क्लियर हो गया, आपको गेंदबाजों का क्लियर हो गया, आपको हर एक प्लेयर का रोल इस वीडियो के जरिए शेयर की इंफॉर्मेशन से पता चल गया। अब हम लोग बनाएंगे भाई अपनी फाइनल फैंटेसी टीम कॉम्बिनेशन। तो मैं उससे पहले एक बात कहना चाहूंगा, अगर आपने SportsBaazi ऐप को download नहीं किया, आपने download करना है, क्योंकि वहां पे आप लोग अपनी ओपिनियन पे ट्रेड करके खूब सारा पैसा विन कर सकते हैं। SportsBaazi ऐप का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सबको मिल जाएगा। तो भाई देखो, टॉस से पहले जो मैंने फैंटेसी टीम बनाई क्लियर कट आपको शेयर कर रहा हूं। टॉस के बाद मेरी फैंटेसी टीम में कोई भी चेंज होगा क्लियर बोल के जा रहा हूं। फर्दर अपडेट सारे telegram channel में शेयर करूंगा। अगर आपने मेरे telegram channel को अब तक ज्वाइन नहीं कर रखा भाई ज्वाइन कर लेना, लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। एक सेकंड से भी कम टाइम में आप ज्वाइन कर सकते हो, पैसा आपका लगेगा नहीं, सबको telegram channel में फ्री है। अब आप देखो फैंटेसी टीम में कीपर बल्लेबाज निगार है और साथ में सारा ब्राइस है, ठीक है। यहाँ पे आप चाहो तो एक ही कीपर बल्लेबाज के साथ टीम में जा सकते हो। आप एक कीपर बल्लेबाज के साथ टीम में गए तो उसके बाद आपके पास एक तो चॉइस ओबेल ओबेल की है। अगर ओबेल ये मैच खेल रही है तो मेरे हिसाब से ओबेल को आपको टीम में लेना चाहिए। दूसरी फ्रेशर है और तीसरी आपके पास एम खातून है, ठीक है। तो मैं फिलहाल टॉस से पहले दोनों कीपर बल्लेबाज के साथ गया हूं, क्योंकि ब्राइस के जो बल्ले ब्राइस जो है ये ओपन करे और प्रैक्टिस मैच में इसने अच्छा किया और बांग्लादेश की टीम के सबसे बेहतरीन जो बल्लेबाज है वो सुल्ताना ही है, तो मुझे उसे लेना पड़ा। बैटिंग की बात करें तो मैं स्कॉटलैंड की बल्लेबाज होर्ले के साथ गया और मैंने आपको क्लियर बताया इस वीडियो के अंदर क्यों गया, क्योंकि ये वुमेन्स बिग बैश लीग में खेल चुकी है, वहां खेली तो पोटेंशियल होगा, बाकी बल्लेबाज के कंपेयर में अच्छा कर सकती है, ठीक है। ऑलराउंडर में आइए, आर मोनी नजर आ रही है, कैथरीन ब्राइस है जो कि स्कॉटलैंड की कप्तान है, मेरी फैंटेसी टीम के भी कप्तान है, चटर्जी है और एस अख्तर है। तो ये चारों खिलाड़ी आपको मेरी फैंटेसी टीम में इस वक्त मौजूद हैं और इन चारों खिलाड़ियों के साथ इस मैच में मैं शायद उतरने वाला हूं, शायद ही अपनी फैंटेसी टीम में यहाँ कोई चेंज करूं। गेंदबाजी की बात करें, एन अख्तर है, मकसूद मेरे पास है, सेल्टर मेरे पास है और रुबैया खान मेरे पास है। तो जैसा मैंने इस वीडियो में समझाया, लेग स्पिन गेंदबाज अच्छा कर सकते हैं, तो लेग स्पिन गेंदबाज पे आपको मेरी फैंटेसी टीम में आराम से नजर आएंगे। मकसूद हो गया, खान हो गए, ठीक है। अब वाइस कप्तान क्या होना है, टॉस से पहले मेरी अख्तर है, आप चाहो तो लेग स्पिन गेंदबाज कौन है, खान को बना सकते हो, मकसूद को बना सकते हो। ये उन लोगों के लिए है जो हल्का हल्का रिस्क लेने को तैयार है, क्योंकि आप जानते हो महिलाओं के टी ट्वेंटी मैचेस में मार्जिन ऑफ एरर काफी कम होता है। जो लोग थोड़ा सा बाकी लोगों से हटके करना चाहते हैं, एकदम से बहुत सारे लोगों को बीट करना चाहते हैं, तो वो लोग फैंटेसी टीम में चेंजेस कर सकते हैं। जैसे एन अख्तर को मैंने वाइस कप्तान बनाया, हो सकता है बहुत सारे लोग बनाए। आप लोगों के पास मकसूद की चॉइस है, खान की चॉइस, आप उनके साथ भी जा सकते हैं। विकल्प मेरे पास नीचे बेल है, फ्रेशर है और मेरे पास खातून है। तो कप्तान ब्राइस होगी, वाइस कप्तान मेरी अख्तर है। मैं आपको यही सलाह दूंगा कि इस मैच में अगर फैंटेसी के फील्ड में अच्छा करना है, <coughs> सॉरी, फैंटेसी के फील्ड में अगर आपने अच्छा करना है तो अपनी फैंटेसी टीम में कप्तान, वाइस कप्तान, ऑलराउंडर और गेंदबाजों में ही बनाए। इसके अलावा बल्लेबाजों की ओर आपको देखने की इस मैच के अंदर जरूरत नहीं है। तो बस भाई उम्मीद करता हूं आप सबको ये वीडियो पसंद आए तो सबने वीडियो पे लाइक किया होगा, नहीं किया तो कर दो, क्योंकि भाई आपका प्यार और सपोर्ट मिलता है, अच्छा लगता है, नई वीडियो क्रिएट करने में मजा आता है। और साथ में यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, एक एक सेकंड से कम टाइम में सब्सक्राइब कर सकते हो बिल्कुल फ्री में। नीचे सब्सक्राइब का बटन होगा, सिंपली उस बटन पर क्लिक करना है। तो भाई आप सबसे वापस एक बार फिर मुलाकात होगी किसी एक नए वीडियो के साथ। तब तक आप लोग अपना ध्यान रखो और बस अपना प्यार और सपोर्ट भी मेरे साथ बनाए रखो।